इसमें दिया है किशन की लांगवेज को समझना यह परसंटेज की जादा सवाल है किशन स्पेंट्स 30% of his salary ओके office salary on food on food and donates और अच्छे सवाल है easy हैं लेकिन अच्छे है basics अच्छे हैं and donates 3% and donates 3% office salary जिन बच्चों से यह सवाल सारे हो रहे हैं इसका मलब उनके basics अच्छे हैं 3% को की language ही समझना 3% office salary in a in a temple full stop then in a particular month आपको यह भी दिया है in a particular month in a particular month comma he spends he spends rupees 231 on these two items on these two items okay तो आप से क्या पुछा हुआ आप से पुछा है what what is his what is his total salary what is his total salary for this month यह भी फिर से इट्स चूरन सवाल चूरन मींस easy ठीक है easy सवाल है ओके मैं question को underestimate नहीं कर रहा हूँ easy है लेकिन तो इसमें क्या है साफ-साफ दिया है आपको language समझनी है okay what is given in this that 30% उसने अपनी salary food में again let again हम लोग वही चीज़ करेंगे let total salary is equal to x को कि हमें वही निकालना है तो वह क्या कर रहा है इस total salary की तो 30% है वह food में खर्च कर रहा है तो food में कितना खर्च कर रहा है 30% of his salary so 30 upon 100 into x directly लिख रहा हूँ ठीक है और फिर donate कर रहा है अपनी salary डोनेट कर रहा है डोनेट कर रहा है 3% of his salary का है remaining नहीं का है इस इसको अच्छी समझना तो युक नोट अड़ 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 इड लाइक इस आप परसंटेज को ऐसे अड़ नहीं कर से इंडिविजली लेना पड़ेगा ठीक है डोनेट कितना किया उसने 3% और 3% of his salary ही कह रहा है total salary इसको समझना पड़ेगा 3 upon 100 into x ओके और वही चीज़ कह रहा है और इसी का परसंटेज हमने इसी का प्राइस दिया तर इन पर्टिकलर मन्त एक मन्त में उसने इन दो चीज़ों में 231 रुपीस spend किया इसका मतलब अगर food में जो उसका expense है और जो उसने donate किया वो expense मिला के कितना होगा उसका 231 very simple इसका मतलब 30x upon 100 plus 3x upon 100 will going to give you how much 231 ठीक है समझ में आ रहा है so 33x upon 100 is equal to 231 ठीक है x will be is equal to 231 into 100 upon 33 ठीक है 33 7 times and you will get the answer 700 ठीक है 700 will be his total salary 33 ठीक है इसको आप directly 33 करके कर सकते हैं ok